बहुत ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बना है और पनीर का तो बहुत ही बड़ीया स्वाधार है यह में है फ्रेंड्स वेलकूम को शावरास किचन फ्रेंड्स हम कई तरह के समोसे हलवाई की दुकान पे खाते तो मेरा फेवरेट वर्जन है पनीर समोसा बहुत ही पनीर समोसा बहुत ही आसन तरीके से बनता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगता है आप इसे एक बार बार बनाओंगे तो चलिए स्टार्ट करते तो फ्रेंड्स यहां पर हमें पनीर समोसा बना निकले सामगरी चाहिए तो हमने यहां पर लिया है 500 पनीर यहां हमने समोसा शीट लिया है चार्ट मसाला लिया है आदा चम्मच यहां पर कश्मीर लाल में चलिया है एक टेबल स्पूल यहां पर एक पैस लिया है बारिक चौप करके ग्रीन चिली लिया है तीन से चार चौप करके मैदा लिया है यहां पर दो चम्मच अधर का एक इंच त कुड़ा लिया है बारिक चॉप करके यहां पर जीरा पोड़ लिया है एक चमच ब्लैक पेपर एक चमच फ्रेज धनिया सौद नुसर नमक गरम मसाल आधा चमच और फ्रैइंग के लिए तेल तो फ्रेंड्स यहां पर हम सबसे पहले पनियर को ग्रेट करके लेंगे तो हमने यहां पर इक ग्रेटर लिया है और हम इस तरह से ग्रेट करना है यह देखे इस तरह से यहां पर आप देख सकते है अब पनियर को अच्छे से ग्रेट किया है आप हम पनियर की फिलिंग बना लेंगे तो फ्रेंड्स यहां पर हमारा पैन गरम हो चुका है अब हम इसमें आड़ करेंगे एक चम्मच ओयल, थोड़ा गरम कर लेते ओयल को, तो यहाँ पे तेल हो गया गरम, आप इसमें जाएंगी पैस, आपको अगर पनीर के अंदर पैस पसंद नहीं, तो फिर अब बिना पैस का भी करका प्यो फिली, इसे हम अच्छे से फ्राय करके लेंगे, तो यहाँ पे हम पैस को कलर चेंज होने तक फ्राय करके लेंगे, जादा ब्राउन नहीं करने है, अब हम इसमें डालेंगे, चॉप किया हुए द्रप, हरी मिर्च, हलका साम सॉटे करके लेंगे, तो यहाँ पे अच्छे से सॉटे हो चुका है, और पैस का भी कज़र थोड़ा चेंज हो गया है, तो आप हम इसमें डालेंगे, ड्राय मसाले, तो यहाँ पे हम डालेंगे, कश्मी लाल मिर्च, जिरा पाउडर, चाथ मसाला, ब्लाक पेपर, गरम मसाला, आच्छे से मिक्स करके लेंगे, आप हम इसमें डालेंगे, ग्रेट की वह पनीर, निक्स करेंगे, तो यहाँ पे हम एड़ करेंगे, टेस्ट के ओपर लिंग नमा, मिक्स कर लेते हैं, तो फ्रेंट्स आप यहाँ पे देख सकते हमाल सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं, हमने यहाँ पे पानी का यूज बिलकुल नहीं किया है, तो यहाँ पे हमारा फिलिंग रेड़ी है, तो हम ग्यास के फ्लेम आफ कर देते हैं, और फिर लास में डालते हैं फ्रेश दनिया, मिक्स करेंगे, तो यहाँ पे हमारा फिलिंग रेड़ी है, इसे अब हम थंड़ा होने के लिए छोड़ देंगे, तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने पनीर की फिलिंग को एक प्लेट में निकल लिया है, थंड़ा होने के लिए, इसे हम कुछ दिर छोड़ देंगे इसी, ताकि हमारा फिलिंग यह थन्दा हो जाए है तो यह पर हमारे पानिल का फीछ थन्दा हो चुका है आच्छे से इसे आफ हम ठरके साइड में कशन Dollar और यह पर हम सबसे पहले मेरी कई गोल बनाइनगे तो हमने यहां पर दो छमज्च मैरा लिया है इसमें माइड और यह दो एक छमज पानी Hum अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ सावा डालेंगे, तो फ्रेंड्स यहां पर आप देख सकते हैं, गोल एक दम रेडी है, तो फ्रेंड्स यहां पर हमारी सारी पिपरेशन हो चुके, तो अब हम समुसा फिल करते, तो यहां पर हम एक शीट लेते, यह मार्केट में आसाने स डालेख चाहिए, आप निद्स यह तो फ्रेंड्स है, यहां पर हम सबसे पहले, पट्टी को इस तरह से फोल करेंगे, यह दिगमें और फिर हमें यहां पर एक फोल मारना है, है रीचे चाहिए, और नीचे से पूरा पैक्च चाहिए, इस तरह से, अब हम इसमें पनीर कर य लगबख हम दो चमर्ज डालेंगे स्टफिंग को तो यहां पर हमने डाल दिया है थोड़ा हलका सब प्रेस करेंगे और फिर हम मैदी का गोल लगा लेते इस तरह से हमें सारे साइड से अच्छे से मैदी का गोल लगाना है ताकि वो अच्छे से चिपक जाएं तो फिर तेल में सब स्टपिंग आता है बाहर इस देखें और हमें इस तरह से पैक करना है और फिर यहां पर हमें वापस ऐसे गोल लगाना है और फिर इसे पैक करना है इसे तरह हम बाकी की समोसे भी फिल कर लेंगे तो सेम प्रोसेस हमने करना है फोल मरना इस तरह से यहां पर फिर एसे और फिर पैक करना है नीचे से हमें प्रोसेस से करना है तो यहां पर हम फ्रेस करेंगे और यहां पर इस तरह से फोल करेंगे और फिर दूसरे साइट में भी गोल लगा लेते हैं इसी तरह हम बाखी के समोसे भी फिल करके लेते हैं तो फ्रेंट्स यहां पर हमारे समोसे बुन की रेडी है चलो अब हम फ्राइ करेंगे तो साथ ही यहां पर हमने तेल रख आए गरम कर निगले तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें समोसा डाल देते हैं लास्ट टाइम भे हमने यहाँ पे चिकन समोसा बनाया था, सेम प्रोसेस ही, आपको अगर पट्टी समोसा पसनने तो तो आप सिंपल आटी सी भी बना सकते हो, पनीर समोसा, वैसे भी बहुत ही अच्छा लगता है, इसे हम फ्राइ करेंगे, बोल्डर ब्राउन होने था, प्लीप करेंगे, बट्टी समोसा भी बहुत ज़्यादा कुर्कुरी बनते हैं, और टेस्टी भी लगते हैं, तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने फ्लेम मेडियम रखियें, हम अच्छे से समोसा उनको फ्राइ करके लेना है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, समोसी का कलर थोड़ा सा चेंज हो चुका है, और थोड़ा हमें अच्छे से ब्राउन करके लेना है, तो यहाँ पे हमने गास के प्लेम लो रखिये, पनीर के समोसी से बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, और इनिक रेसी भी है, बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है, और कम से कम सामगरी में बनती है, ऐसे तो हम नॉर्मल समोसी बहुत ही खाते हैं हलवई की यहाँ पर जाके, बट पनीर समोसा बहुत ज़्यादा है, और बहुत ही टेस्टी लगता है, तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी समोसी अच्छा से फ्राय हो चुके हैं, आप इसे हम निकल लेते, यहाँ पर देख सकते कलर कितना बड़ी आया है, इसे हम एक प्लेट में निकल लेंगे, सेम प्रोसेस से हम दूसरी बैच को भी फ्राय करेंगे, सेम प्रोसेस से हमें फ्राय करना है, तो यहाँ पर हमेने फ्लिप करेंगे, तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी समोसी अच्छा से फ्राय हो चुके, इसे भी निकल लेते हैं, तो यहाँ पर हमारी पनीर समोसे एकदम रेड़ी है, फटा-फट से हम प्लेटिंग कर लेते हैं, वाँ, कितने मज़दार लग रहे हैं पनीर समोसे, एकदम हलवाई स्टाइल में बने, तो friends हमने यहाँ प्लेटिंग कर लिए हैं, और हमने टोमे में टोने केच्छप के साथ में प्लेटिंग कर लिए तो आप चाहे तो हरी चेट्नियां पिर लाल चेट्नि के साथ में खा सकते हो, बहुत ही बंतर लगते अब बहुत ज़्यादा टेस्टी तो अब हम ट्रमेंटर केचप को थोड़ा सा इसे स्प्रेड करेंगे तो अब आती है टेस्ट की बारी मुझसे तो रहा नहीं जा रहा ऐसे लग रही कि मैं सब खा जाओंगे तो अब टेस्ट करके देखते हम तो यहां पर देखें कितना क्रिस्पी बनाए और कुरकुरा मुझे तो पट्टी समसा बहुत ज्यादा पसंदे तो थोड़ा साम सॉस में डीप करते हैं बहुत ज़्यादा खस्ता और क्रिस्पी बना है और पनीर का तो बहुत ही बड़िया स्वाधार है यह माशालला बने पनीर समोसे तो फ्रेंड्स ए पनीर समोसा बना क्या पेंज़ाए करें रैसे ही मज़दार वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल एक क्यों बाव बाव यह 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 बाव यह यह.